सो हेलो दोस्तों, चलिए तो ये क्वेश्चन बनाते हैं। ये ए इस A four plus B to the power four equal to A square and B square, ठीक है, ये दिया हुआ है और आपसे पता करना है ये बी सिक्स, ठीक है, ये पता करना है। अच्छा, ये कैसे पता करना है? अगर हम इसको सॉल्व करें और इस इसको सॉल्व करें और इसका वैल्यू पुट कर दें इस इक्वेशन में, अगर कुछ ऐसा आए, यानी कि इसको सॉल्व करने पे A to power six plus B to the power six आए, तो हम पुट कर सकते हैं क्या? कुछ भी पुट कर सकते हैं यहाँ पे? नहीं पुट कर सकते। अगर आएगा भी तो आप पुट नहीं कर सकते हो। क्यों ना हम इसको सॉल्व करें तो फिर हम क्यों ना इसको सॉल्व, इसको आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो। कैसे? एक सॉल्व कर सकते हो ए टू द पावर टू का क्यूब और A to B to the power two का क्यूब, और एक सॉल्व कर सकते हो ए टू द पावर क्यूब का स्क्वायर और B to the power cube का स्क्वायर। पर आप जब ऐसे सॉल्व करोगे ए टू द पावर क्यूब का square plus B to the power cube का स्क्वायर, तो आप देखोगे कि हमें एक ऐसा इक्वेशन मिलेगा जिसमें हम इसका वैल्यू नहीं पुट कर सकते, और हमें तो ऐसा इक्वेशन चाहिए जिसमें हम इसका वैल्यू पुट कर सकें, यानी कि या तो उस इक्वेशन में A four plus B four आए या तो इक्वेशन में A square plus B square आए। तो क्या आप इसको करोगे तो इन दोनों में से कुछ भी आएगा? ध्यान दोगे अब जब आप ए टू द पावर सिक्स हो जाएगा, B to the power six हो जाएगा, plus two into A cube B cube. तो आप देखोगे इस जब हम ऐसा किए, यानी कि A to the power cube का स्क्वायर किया और B to the power cube का स्क्वायर, तो हमें ये वैल्यू तो पता चला कि ऐसा होगा, लेकिन आपको इस इक्वेशन में आप इससे रिप्लेस नहीं कर सकते कोई भी चीज़, तो आप आंसर भी नहीं निकाल सकते हो क्योंकि आप कुछ रिमूव ही नहीं कर पाओगे, तो क्वेश्चन बनेगा कैसे? तो क्वेश्चन बनेगा कैसे? आप इसका स्क्वायर करके देख लेते हैं, ठीक है। पर ये चीज़ आप आपके दिमाग में शुरू में ही आ जानी चाहिए कि हम जब इसको जब ऐसा ऐसा तोड़े ऐसा तोड़े कि हम इसका वैल्यू उस इक्वेशन में रख पाए, ठीक है। तो आप जब इसका क्यूब करोगे तो ये क्या होगा, A cube plus B cube. क्यों? क्योंकि ए प्लस बी होता है और A square plus B square minus A B होता है, यानी कि A to the power four B to the power four minus A B. A B मतलब क्या हो जाएगा, A square and B square, ठीक है। दिख रहा है उम्मीद है आप लोग को, हाँ थोड़ा सा मैनेज कर लेना, A square minus B square. अच्छा, अब यहाँ पे हम इक्वेशन का वैल्यू पुट कर सकते हैं? जी हाँ, हम पुट कर सकते हैं। इस वाले इस वाले वैल्यू को हम इस वाले वैल्यू के साथ रिमूव कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, माइनस, तो ये ये क्या हो जाएगा? ज़ीरो। अच्छा ये अगर ज़ीरो हो गया यानी कि ये भी ज़ीरो हो गया और ये ज़ीरो हो गया यानी कि a square plus b six to क्या हो गया? ज़ीरो। ठीक है, तो ये ऐसे हो सकता है। तो इस क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आपको a to the power six plus b to the power six पे ध्यान देना है और ध्यान ही नहीं देना है, उसको ऐसा आपको यानी कि फैलाना है, ऐसा उसका बनाना है, उसको फैला के कि आप a to the power four plus b to the power four या a square plus b square का वैल्यू उसमें पुट कर सको, तभी क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, तो आपको ऐसा कैसा भी इस टाइप का क्वेश्चन दिखे तो आपको यही ध्यान रखना है कि वैल्यूज जो दिए हुए हैं हम उसको अप्लाई कैसे करें क्वेश्चन में। ठीक है, तो उम्मीद है आपको मज़ा आया होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद।